गौड मैं आपसे एक बात बोलना चाहता हूँ कि सबसे पहले ये बात बोलना चाहता हूँ कि मैं जो है एक लड़की जिन को बहुत चाहता हूँ तो एक लड़की जिन को जिसको मैं चाहता हूँ वो जो है आपको मानती है यानि आपको यह नहीं गौड को मानती है तो गौड को मानके वो सच पे यखीन करती है उसको उससे अगर जीतना है तो सच साबित करना है सच को मानना है तो मैं उससे मिला था यखीन करके तो यानि गौड मेरे को नहीं मिला है उससे और मैं जो है उसको real में चाहता हूँ true love करता हूँ तो लेकिन उस उसे मिलना है मेरे को तो God का नाम लेना पड़ता God को सच मानना पड़ता उसके और उन्हें भी में कुछ आती लेकिन जब भी मैं God का नाम लेता हूँ तो ने में कुछ आती और मैं सच साबित हुआ तो उन्हीं जुह है उससे मैं जीतता हूँ अगर मैं उससे ज्यादा सच हुआ तो आप मेरे को यह बताए कि मैं उसको सची महभब करता हूँ तूव लड़की जिन बहुत ब्यूटिफुल है एक तरीक तरीख से जैसा अमेरिकन दिखते वैसी दिखती उन्हें तो आप मेरे को यह बोल दिया कि मैं करूं क्या क्या क्योंकि अगर जबी में कुछ से बात करना है या उसको अगर अगर मेरे पाना है तो गॉट का नाम जबरदस्ति के लेना पड़ता उसके या उससे ज्यादा सच होना है तो ऐसा क्यूं है क्योंकि मैं भी जिन इच हूं असनी जिन हूं मैंभी लेकर मेरे को किसी गॉट को माननी की जुरत नहीं किसी से ज्यादा सच होने की जूरत नहीं है कि मैं किसी को पाऊं यह हसिल करो तो मैं क्या करूं अभी अगर लड़की भी मेरे कुछ चाहती में कोई यह मालूम है कि लड़की जिन जो है वो भी में को बहुत सची मुहबत करती है और उसके रिलेशन्शिप उसके जो वो जो तालूखाद रखती है बहुत अच्छे तालूखाद रखती है उसके जो क्या बोलते है फैमिली रिलेशन्शिप जो रहती है बहुत अच्छी है अच्छे घराने से है बहुत तो लेकिन उन्हें क्या उन्हें मेरे से सची महबत करती है ने करती क्योंकि में कुछ यह म में कुछ आती वैसा नहीं रहता था आप क्या बोलते मतलब अगर मैं जैसा उसका गौड का नाम लेता है गौड को सच मानता हूं तो उन्हीं मेरे कुछ आती बोलती कि मैं तुमा कुछ आती हो या मैं से जादा सच हुआ तो उन्हें बोलती तुम सच है तुम जीते बोलके ब में तो उन्हें मेर कुछ आती तो गौड को सच माने तो मेर कुछ आती मतलब उन्हें गौड की मानने वाली है लेकिन मैं जो मैं भी अस्टी जी नहीं हूं लेकिन में को जूरत नहीं है कि मैं उससे सची महबद करता हूं उन्हें किसी गौड की है बोलके मैं ऐसा नहीं चाहत और मेरे को यकीन आया कि उन्हें मेरे पास है यकीन आया और मैं सच पर यकीन करके उससे महुपत हुई मेरे को तो मैं गौड को मान के उससे नहीं मिला मैं और गौड को उन्हें चाहती है वैसा कुछ भी नहीं है मदलां गौर्ण को ने चाहती जो radio कि इसलें नहीं चाहता हूं उसको इसको उसको को खुबसूरती से चाहता हूं और मैं उसे यकीन करके मिला था मेरी एक तरीख से मेरी जिन है महलें लड़की जिन है जो मैं उसको a arico क्या मैं क्या करूँ उसको क्योंकि उन्हें जो है अगर सच में मेरे से सची महबद करती तो गौड का नाम लेना जुरूरी नहीं रहता था उसके कि उन्हें मेरे को आके चाहे या अब मेरे को चाहे जब उसके God काta नाम लूए या God की और satch मानू और मैं अगर ज्याद़ा सच हुआ उससे या उसके God से तो उन्हें मेरे कुछ सच मानती थी या हार जाती थी मेरे से हार के सच मानती थी मैं तुमारी युँँ ऐसा नहीं बोलती थी अगर बोली भी तो, तो आप क्या बोलते हैं, मैं क्या करूँ अब कैसा मैं अगर पाऊं ये लड़की जिन को, तो क्या करूँ मैं, अगर सची मुहपत रहती, तो उन्हें मेरे जो नाच्रल जो मेरा, मतलब जो नाच्रल फेस बोडी है, उससे मेरे कुछ आती थी, जब उसके या तो उसके पास अखल नहीं है या फूरी तरीख से, या खोश नहीं है, क्या होँगा बहो आप, अब देखो नागर आजमा के देखो, मैं देखिण खोष़क्त करूँ, तो नहीं का करूं मैं, मैं कुछ समझ मही नही का रहा, कुछ न कुछ सच साबित करने का है जैसा जिन से जब सच साबित करें तो वो लोग सामने आते वो नहीं आते वो लोग तो मैं किसी जिन के सामने जाना है कुछ साबित करना है तो मैं कुछ सच साबित करने की जूरत नहीं है क्योंकि मैं जिसम से अस्क्ली जिन हूँ, पहले, समझने ना, समझने पर सोचने से, मतलब जैसा आप खुद ये एक तरीख से महसूस कर सकते, जैसे कि मैं आप कुछ समझा, समझ के सच हुआ, समझ से, तो जिन को महसूस होता कि कोई सच हुआ, अटोमाटिकली नेचर के तरफ से, और उसका दिल चलना शुरू हुआ आता, उसको महसूस रता है, एहमत सच है, तो जैसा मेरे पास वो लोग मान के आने के कोश्च करते, सच हुआ मैं तो, तो एकदम जो है मेरे को बुरा समझाना या सोचानी कोश्च कर देते कोई, जिससे जैसे तो लोग नेचर एकदम बोलते हैं एहमत घलत हुआ, कोई तो भी कुछ आके साबित कर देता, तो आप यह बताए कि जितने भी ऐसे जन है जो मेरे से सची महबद करते हैं, या जोग मजबूर हैं कि सिर्फ सच पे बदले, सच पे रहे, या जोग को सची महबद मालू हैं नहीं मालूम हैं, आप क्या बोलते हैं, मैं तो सची महबद करता हूँ, अगर मेरे पास पैसे आ जाए, तो मैं अभी का भी निकल जाओ, एरपोर्ट पे, मतब टिकेट पहले बुक कर लोग जाके प्लेन से जाके, वो लोग कहा हैं, वो लोग जाके मिलता हूँ, मिलके स तुम से मिला मैं खाब में, और मैं तुमा को महसूस करता हूँ, या महसूस भी करा मैं तुमारे को कई बार मेरे पास, तो, या फिर कोई और बात पर बोलता हूँ, क्या तुम मेरे को जानते हैं, सामने जाके, तुम मानते कि तुम मेरे बीवी है, जब गॉड का नाम लेता तो आप बता है कि क्या करना चाहिए मेरे को शायद अखल इस इन्सान के वैसे नहीं है यह लोग को अगर इस इन्सान के वैसे अखल आ जाएगे तो खुद बखुद मेरे से सची मुभबत करेंगे, सामने आएंगे, मिलिंगे वो लोग जब सच मालूम होईगा क्या बोलते आप हाला कि मेरे उनके साथ बच्चे भी है कई जिन लड़की के साथ और उभी बड़े बच्चे है तो बोलोग खाली यही मानते कि तुम हमारे गौड को मानेंगे सच तुम गौड को महबत करेंगे मतलब सच मानेंगे सच मानेंगे तो महबत होंगे गौड से सच मानेंगे तो हम तुमारा है वनना नहीं है तो क्या यह लोग के पास अगर अखल है तो सच में मेरे से महबत करते हैं नहीं करते हैं आप ये बोलो क्योंकि अगर मेरे से कोई महबत करते हैं आके बोलेंगे कि हम तुम्हार को चाहते हैं इसके लिए कि तुम मतलब जैसा मैं हो लोको बोल रहा हूं अगर कोई मेरे को आके बोलेंगा कि मेरे साम में गौड का नाम लेंगा या किसी का नाम लेंगा तो चाहना वैसा कासि कर dużée नि करूंगा मैं तो महला सक्षान स्ची महला सची आपना यह बोलोना कर चाहना तो मैं तुम्हारसे सची महला करता अगर महला मैं महला मरा ज often येत्स क्रतों अगर उन्हें जूट झाहर सकती है या उसको छोड़ दे सकता हूँ मैं तुम्हारे लिए, क्योंकि मैं सची मुभबत करता हूँ, क्योंकि मेरे को मालूम है सच क्या है, God कभी ने मरता, मेरे को अखल है, सच की समझ है मेरे पास, आप क्या बोलते हैं, क्या करना चाहिए, मेरे को बताइए आप